नमस्कार, मैं Yashpal Hans करनाल से ज्योतिष की चर्चा के साथ। आशा है आप आनंद में होंगे, खुश होंगे, धन और ऐश्वर्य का आपके पास कोई त्रुटि ना होगी। संतानें आज्ञा में होंगी और वातावरण शुद्ध और पवित्र होगा। मेरे प्यारे बंधुओं, आपका कल्याण हो और आप लोग खुश रहें। हमारे लिए तो कम से कम ये बहुत बड़ी खुशी की बात है कि हमारे श्रोता प्रसन्न हैं, हमारे श्रोता अपनी हर वो चीज़ प्राप्त करते हैं जिनकी उन्हें इच्छा होती है। कहा भी तो गया है शास्त्रों के अंदर, मेरी सब सद इच्छाएँ पूर्ण करो। कहीं नहीं कहा किसी मंत्र के अंदर कि मेरी हर इच्छा पूरी करो, नहीं, मेरी सद इच्छाएँ पूरी करो। जो इच्छाएँ मुझे प्राप्त होने के बाद मेरे लिए कष्टदायी साबित हों, हे परमेश्वर, उसे पूरा ना करना। पूरा उसी को करना जो मेरे लिए आगे चल के कल्याणकारी हो। मेरे प्यारे बंधुओं, कई बार अपने बड़ों की, गुरुओं की, सीनियर्स की, विद्वानों की यादें आती हैं, जो आज दुनिया में नहीं है, उनके शरीर दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी बातें आज भी गुंजायमान हैं अंतरिक्ष के अंदर। कम से कम मेरे लिए तो हैं। जो ये कहा करते थे कि इस संसार में जो व्यक्ति गायत्री का जाप करता है, माँ गायत्री का जाप करता है, उसका जाप ले करके ही उठता है, उसका जाप करके ही सोता है, उसको जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता। और वक्त की कसौटी पर हमने इस बात को बिल्कुल ठीक पाया। गृहस्थी लोग, व्यापारी लोग, कर्मचारी लोग, जिन्होंने गायत्री के महत्व को समझा, मैंने उनको उनके मुख से सुना कि गायत्री का जाप हम अवश्य करते हैं। कई सत्पुरुष ऐसे भी मिले जो माँ सरस्वती की इसलिए आराधना करते हैं, उपासना करते हैं, क्योंकि वो गायत्री मंत्र का ही रूप है। संसार की एकमात्र देवी जिसके हाथ में कोई शस्त्र नहीं है, या तो शास्त्र है, पुस्तकें हैं, या वीणा है। गायन की वीणा, सामवेद सारा गायन पर भरा हुआ है। सामवेद पूरा गायन पर भरा हुआ है, गा कर प्रभु की स्तुति करना।
हम लोग केवल आपको बता सकते हैं। हमारा अपना जीवन ही ठीक गुजरे, हम इसी की प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि हम जो आपने हमारे जिम्मे कर्तव्य लगाया है वो हम पूरा करता रहे, करते रहेंगे। आप हमारा जीवन ठीक रखिए। वक्त बढ़ता जा रहा है, उम्र कहीं से कहीं पहुंचती जा रही है। हमें अच्छी सेहत देना प्रभु। हम किसी के अधीन ना हो। अधीना श्याम श्रद्धा शतम भूयस श्रद्धा शतात। ये समझिएगा, ये वेद का मंत्र है। मैं जीवेम श्रद्धा शतम, अगर मैं सौ वर्ष तक जीऊं तो मैं किसी के अधीन होकर ना जीऊं। ये समझना मेरी बात, सुनना, ये मेरे मंत्र नहीं है, ये पवित्र वेद के मंत्र हैं। जीवेम श्रद्धा शतम, मैं सौ वर्ष तक जीऊं और किसी के अधीन होकर ना जीऊं, और अगर सौ साल से ज़्यादा भी जी जाऊं तब भी किसी के अधीन होकर ना जीऊं। सेल्फ डिपेंडेंट रहूं। कम से कम भोजन कपड़े के लिए तो किसी के अधीन ना हूं। कौन पूछता है? हर आदमी अपनी अपनी में फंसा हुआ है। मेरे प्यारे बंधुओं, मन तो होता है कि ज्योतिष की बात से शुरू करके ज्योतिष की बात पर ही खत्म कर दूं, लेकिन फिर मन का वो बा, बात याद आती है। एक गायत्री के अंदर एक, एक उसका जब अर्थ करते हैं तो उसमें एक शब्द आता है, हे कलेशा परामिष्ट परमेश्वर, वो आता है ना उसके अंदर, तत्सवितर वरेण्यम, तत्सवितर वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। तत्सवितुर्वरेण्यम, हे प्रभु मैं तेरा वर्ण करता हूँ, मैं तेरा चयन करता हूँ, मैं तेरे गले में ही माला डालता हूँ, तू ही मेरा सब कुछ है और मैं इसके अतिरिक्त कुछ नहीं कह सकता, यानी कि तू ही मेरा सब कुछ है। एक महान वैज्ञानिक को सब कुछ धारण कर लिया, तू मेरा पिता है, पति है, सब कुछ है, तू मेरा अन्न प्रदाता है। गायत्री मंत्र का जाप मैं आपसे परामर्श दे सकता हूं, बाध्य नहीं कर सकता, परामर्श कर दे सकता हूं। गायत्री से सर्वोत्कृष्ट कोई मंत्र है नहीं। गीता के अंदर भगवान कृष्ण ने स्पष्ट कहा कि छंदों में गायत्री छंद मैं ही हूं, वेदों में सामवेद मुझे ही कहते हैं। छंदों में, छंद कहते हैं मंत्र को, छंदों में गायत्री छंद मैं ही हूं, और वेदों में सामवेद मुझे ही कहते हैं, पर्वतों में हिमालय, इस तरह बहुत बड़ा। पर्वतों में हिमालय मैं हूँ, जलचरों में, जलाशयों में समुद्र मुझे ही कहते हैं। तो गायत्री का मंत्र इससे बड़ा कोई कोई मंत्र नहीं हो सकता। जपिए इसे, याद कीजिए कि त्रुटि ना आए। अब देखो, पहला शब्द उसने लिया ओम। ओम से सीधा अभिप्राय परमात्मा की ओर जाता है। ओम मीन्स प्रभु को याद करना। एक शब्द बीच में आया, कलेशा परामिष्ट। हे ईश्वर, मेरे जीवन में जितने कलेश हैं, परामिष्ट उनको दूर कीजिए। अब कल बाकी दुख तो कलेशों के ही हैं, कहीं पैसा नहीं है, कहीं बच्चों के पढ़ने में बाधाएँ आ रही हैं तो कहीं विवाह में बाधाएँ आ रही हैं, कहीं सेहत ठीक नहीं है तो कहीं कोई और समस्याएँ आ रही हैं, कहीं घर में कलेश हो रहे हैं या कहीं रिश्तेदारी में कलेश हो रहे हैं। तो वो यही कह रहा है कि हे कलेशा परामिष्ट परमेश्वर, कलेशों को दूर करने वाले मेरे प्रभु, आप मुझ पर कृपा कीजिए। मैं आपका वर्ण करता हूँ, अर्थात आपको ही अपना सर्वे सर्वा मानता हूँ। मेरे प्यारे बंधुओं, मैं आज ज्योतिष की बात से थोड़ा सा दूर हो गया। आओ ज्योतिष पर चलते हैं। आपने मेरी गायत्री वाली बात को नहीं भूलना और मेरी सरस्वती वाली बात को नहीं भूलना। माँ शारदे कहा गया ऐसे। ऐसे लोग अपनी वाणी के बल पर दूसरों को जीत लेते हैं। वीणा है ना हाथ में, और अपनी बातें जो पुस्तकें हैं, ये क्या हैं? कथन ही तो हैं। अपने कथन के बल पर दूसरों का हृदय जीत लेते हैं। खैर, आता हूं कुंडली की ओर, आता हूं ग्रहों की ओर। जिस व्यक्ति की कुंडली के अंदर और सूर्य और बृहस्पति इकट्ठे बैठ जाएं, सूर्य और बृहस्पति इकट्ठा बैठ जाएं, वो व्यक्ति वास्तव में अपने, जिसे कहते हैं एक मुखिया सा होता है, बहुत से लोगों के समूह का मुखिया होता है, विद्वान होता है, समझदार होता है, निर्णय करने की उसमें बड़ी जबरदस्त शक्ति होती है। जो लोग सूर्य के साथ जिसके शुक्र बैठता है, उसका जीवन भले ही विलासी हो, भले ही वो किसी प्रकार का जीवन जिए, लेकिन दूसरों के बड़ा काम आएगा। वो चल पड़ता है दूसरे की कष्ट को सुनकर के निराकरण करने का प्रयास करते हैं। जिस व्यक्ति के सूर्य के साथ बुध बैठ जाए और बुध अस्त ना हो, यही बात शुक्र पर भी लागू होती है, अस्त नहीं होना चाहिए। जिसके बुध बैठा हो प्रकांड विद्वान होगा।
एक बात मेरी आप नोट रखना, जो ज्योतिष पढ़ रहे हैं या ज्योतिष में जो अपनी कुंडलियाँ देखते हैं, अगर महाराज सूर्य नवम, दशम या एकादश में बैठ जाएँ, दशम में तो इसको बिल्कुल गारंटेड समझना, वो व्यक्ति अधिकारी होगा। उसके पास बहुत से अधिकार होंगे, पावर्स होंगी बहुत से उसके पास। और अगर वो कहीं व्यापार में हो तो वो एक सफल व्यापारी होगा। शर्त यह है कि उस कुंडली में कहीं बृहस्पति नीच न हो जाए। अगर बृहस्पति नीच हो गया तो सूर्य की शक्ति को खत्म कर सकता है, क्योंकि बृहस्पति भले ही शक्ति सूर्य से लेता है, लेकिन सूर्य पर हावी रहता है। मेरे प्यारे बंधुओं, सूर्य के साथ राहु का बैठना शुभ नहीं माना गया। सूर्य के साथ शनि का बैठना भी कोई इतना श्रेयस्कर नहीं माना गया। उसके उपचार और निदान मैं बताता रहता हूं आपको, करते रहा करो। सूर्य का सूर्य दान करता है, देखो आप, वो अपनी शक्ति को अपने सौर मंडल में फैला रहा है। पिछले दिनों सर्दी थी, अब गर्मी आनी शुरू हो गई। उसने अपनी अपनी जो हीट थी, अपना जो तापमान था, उसको क्या किया क्या नहीं किया, जो तो वैज्ञानिक ही जाने या प्रभु ही जाने कि मौसम बदलना शुरू हो गया। हम लोग जो दुबके हुए थे बाहर निकलने शुरू हो गए। ये ईश्वर की कृपाएं हैं। जिनकी कुंडलियों के अंदर सूर्य बहुत अच्छी स्थिति लिए होता है, वो प्रतापी भी होते हैं, समाज में इज्जत भी प्राप्त करते हैं। जिसका शनि लगन में बैठ जाए कुंडली के, मैं पहले भी कह चुका हूं, कुंडली को कहीं ना कहीं कमजोर करता है, क्योंकि ये ग्रह ऐसा है, इसका काम देता तो सिर्फ उसको है जिसके बहुत बढ़िया कर्म होते हैं पिछले जन्मों के, वर्तमान, अब पिछले जन्म का तो वर्तमान कर्म की बात करूंगा। द्वादश में बैठ जाए कहीं ना कहीं आंखों को कमजोर करेगा। छठे घर में बैठ जाए शनि, तो उस व्यक्ति को रोगों से बचना चाहिए। विशेष रूप में जो दिमागी रोग होते हैं उनसे बचना चाहिए, वहम से दूर रहना चाहिए। आठवें घर में शनि आयु तो लंबी करता है, लेकिन आदमी को जीवन इतना संघर्षमय देता है कि वो संघर्ष ही करता रहता है। मेरे प्यारे बंधुओं, मैं और मंत्रों पर भी चर्चा करूंगा। मैंने गायत्री पर कोई चर्चा नहीं करी, सारांश आपको बताने की कोशिश करी। मैं इस पर किस दिन पूरी चर्चा कर जाऊंगा।
क्योंकि इतनी किताबें पढ़ी गायत्री मंत्र पर, एक एक शब्द को पढ़ो तो पता लगता है कि गायत्री तो परमात्मा के कितना निकट है। कलेशा परामर्श शब्द लिखा, जो मैं कभी नहीं भूलता। मैं तेरा वर्ण करता हूं, तू ही मेरा सर्वे सर्वा है, सर्वस्व है मेरा। धियो यो ना प्रचोदयात। अंत में क्या कह रहा है? धियो यो ना प्रचोदयात। परमात्मा मेरी बुद्धि को प्रचंड करो। अगर मैं बुद्धिमान होऊंगा तो मैं जीवन की बाजी जीत जाऊंगा, अगर मैं दुर्बुद्धि होऊंगा तो जीवन की बाजी हारूंगा ही हारूंगा। तेरह मिनट हो गए। आज की बात को यहीं समाप्त करता हूं। बातें खत्म होंगी नहीं। मैं भी करना चाहता हूं कि जितना कुछ चालीस वर्ष के अंदर मैंने प्राप्त किया, कुछ तो बांट सकूं। अगर आपको अच्छा लगे झोली में डाल लेना, ना अच्छा लगे तो फेंक देना। मेरी नमस्कार कबूल कीजिए, स्वीकार कीजिए और मेरी शुभकामनाएं स्वीकार कीजिए। कल फिर मिलता हूं आपसे। जय जगत, जय भारत।